हेलो दोस्तों आज यह मैं ओंक्यो कंपनी का 5.1 सिस्टम का एम्प्लिफायर है जिसको मैं अंदर से खोल के देखने वाला हूं अभी यह वर्किंग कंडिशन में नहीं है तो मैं अभी उसको खोल के देखूंगा अंदर से यह कैसा है यह उसका सारा आगे का डिटेल है और उसको मैं पिछे से भी खोल के आपको पिछे से भी घुमा के आपको दिखा देता हूं यह कैसा है यह उसका पिछे का लुक है इसमें HDMI के चार कनेक्शन यहां दिये हुए हैं यह HDMI आउट भी है यह सारे इन है यह आउट है यह आप्टिकल इनके दो कनेक्शन दिये हुए हैं जो आप्टिकल इन है यहां पर ओशियल का एक दिया हुआ है यहां एक रिमोट कंट्रोल के लिए लिए दिया हुआ है यह सराउंड वीडियो के लिए यहां पर दिया हुआ है और एम एफिट एफिम के एंटेना के लिए यहां दिया हुआ है यह सारे वीडियो स्प्लीटर लगाय हुए और यह प्री आउट है यह फराउंट के दो स्पिकल लगाने के लिए यहां बनाया हुआ है यह आर 해ल सेंटर के लिए और फाराउंट के लिए यहां पर यह लगाया हुआ है इस तरह से ये कुरा सिस्टम बनाया हुआ है audio का amplifier है अभी उसको खोल के अंदर से देखेंगे कि अंदर से ये कैसा है दोस्तो इसका अंदर का लुक इस प्रकार से है ये heatsink लगाया हुआ है और ये MOSFET transistor लगाया हुए है इस तरह से उसका नंबर दो दिखता नहीं है और इस तरह से ये पुरा डेस्ट आगे का dashboard है उसका पुरा ये fitting किया हुआ है यहां से और ये उसका heatsink इस तरह से लगाया हुआ है ये उसका transformer है और ये उसका ये RCA pin optical जो भी है ये उसका board यहां पर लगाया हुआ है ये दो fuse अंदर लगाये हुए हैं ये चालू condition में नहीं है उसको देखने का है कि उसमें क्या problem है तो इस तरह से ये पुरे पुरा amplifier का अंदर का ये सारा उसका लूक है हम बुरे ये तो दोरे ये कक भी है ये रसका मुणक है a ये कि उसका सावंड मैंने चालू कर दिया है और चलता है और यह फ्रॉंट स्पिकर बज रहे हैं यह स्पिकर है वह बारा ओंस के सोनी के स्पिकर बारा ओंस के स्पिकर है दोनों स्पिकर फिप अंडेड अंडेड वाट के है इसमें आठ इंच का वुफर है और एक विटर लगाया हुआ है यह बारा ओंस के स्फिकर आढ़ है हाँ हाँ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दोस्तों यह वीडियो था बहुत अच्छ एमप्ली फायर है 5.1 का